बड़ी खबार नोईडा से मिल रही है जहां बस में भीशन आख लगी है सड़क पर धूनू कर पूरी बस जल गई बस में सवार सभी यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया सेक्टर उन्चास के बरोला में यह खास्ता हुआ बस में भी यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया यह तस्वीर आपको निका रहे है पूरी बस धूनू कर जलती रही इस वीच फाय विर्गेट को भी इसकी सूचना दी गई लेकिन जब तक फाय विर्गेट यहां पहुंशती बस में आग लग चुकी थी कुई तरे से और बस जलकर खाक हो गई यह नोईडा की तस्वीर है सेक्टर उन्चास ठाना शेतर का यह पूरा मामला सडक पर धूलू कर जली बस और इस तोरान लोगों की भीड़ भी वहां जमा हो गई आप देख सकते हैं तस्वीर को बस में आग खिलकाणों से लगी है इसकी जांच की जाएगी वो सकता है शौट सर्किर्ट की वज़े से आग लगी हो यह तस्वीर आपको नोड़ा की दिखा रहे हैं जहां बीच सडक पर एक बस में आग लगी इस बस में कई यात्री भी थे लेकिन गरीमत ही रही कि समय रहते सभी यात्रियों को बाहर निकाल लिया गया बस में आग लग चुकी थी बस के चालक ने अपनी जान बचाई कूथ कर और सभी यात्री को भी बाहर निकाला गया यह तस्वीर नोड़ा से आपको दिखा रहे हैं सबसे पहले सेक्टर 49 के बरोला में यह हास्व हुआ है एक बस इसमें भी शड़ाग लगी धूरू कर पूरी बस 20 सड़क पर ही जल गई फाइब रिगेट भी सुषना दी गई है यह तस्वीर आपको दिखा रहें नोड़ा की 20 सड़क पर यह बस जली कई यात्री इसमें सबार थे सभी को बाहर निकाला गया समय रहते गरीमत रही की जन्हानी नहीं हुई लेकिन बस में आग के इंकाड़ों से लगी इसकी जाच की जाएगी इस तोरान वहाँ पर मौचूद लोगों की धीर भी लगी बरोला में यह हाथसा हुआ है सेक्टर 49 के बरोला में यह हाथसा हुआ यह तस्वीरे हैं नोड़ा की इस तस्वीरे आप देख पा रहे हैं एक चलती बस में अचानक आग लगी और समय रहते बस में सभी आथियों को बाहर निकाला गया यह सबसे पहरे तस्वीर आप देख पा रहे हैं नोईटा की यह तस्वीरे हैं सक्टर उन्चास के बरोला शेत्र में या आग लगी और देखते ही देखते आग ने पूरी तरह से बस को अपनी चपेट में ले लिया और आप देख सकते हैं कुछ आवास भी आई जिसकी चलते हैं फिर लोग वहाँ से बागे तस्वीर आपको दिखा रहे हैं नोईटा के सेक्टर उन्चास के बरोला शेत्र से जहां पर एक बस ने भीशन आख लगी देखिए आप तस्वीरों को दूदू कर ये पूरे बस जल गई इस गहतना के सुचना फाया ब्रिगट को भी दे गई लोगों की भीड़ भी वहाँ जमा हो गई अच्छी बात है रही कि पस्वार सभी आत्रियों को समय रहते बाहर निकाल गया